साथियों नमस्कार। साथियों, Goat Farming की ऑनलाइन ट्रेनिंग क्लास में आप सभी का स्वागत है। साथियों, हमने इस ट्रेनिंग की आज तीसरी क्लास है और बीमारियों से इस ट्रेनिंग की शुरुआत इसलिए की क्योंकि प्रेजेंट समय के अंदर भेड़ और बकरी पालकों के अंदर सबसे बड़ी समस्या ये आ रही है कि भेड़ बकरियों की बीमारियां जो है ज्यादातर इसी सीजन के अंदर बरसात के समय ही रहती है। तो इसीलिए हमने सोचा कि टाइमली पहले हम इस सेशन को कंप्लीट कर लेते हैं डिजीज को, बाकी मैनेजमेंटल पोर्शन जो है डिजीज हाउसिंग ये इसके बाद कर लेंगे। तो आज की इस लेक्चर क्लास के अंदर आपको एक ऐसी बीमारी के बारे में अवगत करवाने जा रहे हैं, उसके बारे में स्टडी करवाने जा रहे हैं जिसका प्रत्येक भेड़ एवं बकरी पालक के मन के अंदर एक खौफ है। मन के अंदर उस बीमारी को लेकर के सभी भेड़ बकरी पालकों के मन में एक टेंशन है जिसका नाम है पीपीआर। पीपीआर नाम सबने सुना है, पीपीआर का टीका लगवाना चाहिए सबको पता है, पर टीका कब लगवाना चाहिए, किस तरह से लगवाना चाहिए, कौन सी दवा इसके टीकाकरण के लिए काम में लेनी चाहिए और इस बीमारी के कौन कौन से ऐसे क्रिटिकल लक्षण हैं जिनको देख करके पशुपालक इस बीमारी को आइडेंटिफाई कर सकता है यानी पहचान सकता है। तो अपन इस बीमारी के बारे में कंप्लीटली चर्चा आज की क्लास में करते हैं। तो सबसे पहले साथियों, आप जैसे देख पा रहे हो पीपीआर जो बीमारी है इसकी पूरा फुल फॉर्म इसकी है पेस्ट डेस पेटिटिस रूमिनेंट्स, यानी भेड़ और बकरी। रूमिनेंट्स का मतलब गाय, भैंस, भेड़, बकरी, तो जिसके अंदर ये बीमारी मुख्यतः भेड़ एवं बकरियों में ही फैलती है। इस बीमारी के कुछ अन्य नाम भी है, उनके बारे में भी अपन जान लेते हैं। आप देख पा रहे हैं गोट प्लेग यानी बकरी प्लेग के नाम से भी इस बीमारी को जाना जाता है, जबकि एपिडेमिक इन गोट यानी बकरी महामारी के नाम से भी इस बीमारी को जाना जाता है। महामारी यानी बकरियों की सबसे बड़ी जो बीमारी है वो ये पीपीआर है और इस बीमारी की चपेट में देश भर के अंदर कम से कम हजारों ऐसे पशुपालक आते हैं जिनके लाखों भेड़ एवं बकरियों का नुकसान है वो प्रत्येक वर्ष होता है। तो ये एक बीमारी साथियों संक्रमण से फैलने वाली बीमारी है और वायरस जनित ये बीमारी है। वायरस जनित बीमारी आप सबको पता है, यदि कोई बीमारी वायरस से फैलती है तो उसका संक्रमण बहुत तेजी से आगे से आगे बढ़ता है। इस बीमारी के अंदर अपन देखते हैं कि लगभग यदि किसी किसान के पास में सौ भेड़े हैं या पचास भेड़े हैं तो सभी की सभी भेड़ों के अंदर या सभी की सभी बकरियों के अंदर भी इस बीमारी का संक्रमण आ सकता है और उसके अंदर पचास से लेकर के अस्सी से नब्बे परसेंट भेड़ें अफेक्टेड जो एनिमल्स थे उनकी डेथ भी हो सकती है, यानी उनकी मृत्यु तक भी हो सकती है। तो इतनी खतरनाक ये बीमारी है।
इस बीमारी का जो वायरस है वो मोरबिली वायरस यानी मोरबिली श्रेणी का ये वायरस है। वायरस के भी अलग अलग नाम होते हैं, तो इस बीमारी का जो वायरस है वो मोरबिली श्रेणी का वायरस है और ये काफी तीव्र गति से फैलता है, बहुत तेज गति से आगे फैलने वाला एक वायरस है। साथियों, इस बीमारी के जो फैलने के पीछे जो कारण है ये सबसे महत्वपूर्ण है कि किन किन कारणों की वजह से ये वायरस आगे फैलता है। ये चीज यदि पशुपालक जान लेता है, ये चीज यदि पशुपालक पहचान लेता है तो बीमारी को आगे बढ़ने से रोका जा सकता है। जैसे सबसे पहले निकट से यानी एक दूसरे पशु के संपर्क में आने की वजह से, पशु पास-पास में ज्यादा है या एक कम स्पेस के अंदर ज्यादा पशुओं को रखा गया है और बाई चांस एक भी पशु के अंदर बीमारी आ गई तो उसकी वजह से भी ये बीमारी आगे से आगे फैल सकती है। तो इसीलिए अपने को थोड़ा सा पहले से ध्यान रखना चाहिए कि एक झुंड के अंदर ज्यादा पशुओं को नहीं रखना चाहिए, थोड़ा टुकड़ों के अंदर या बाइफर्केशन करके मेल अलग, फीमेल अलग या बच्चे अलग या गैबिन अलग, थोड़ा अपने को अलग अलग रखने की कोशिश करनी चाहिए, तो उससे इस बीमारी का प्रकोप है कुछ हद तक कम हो सकता है। दूसरा, आप देख पा रहे हैं कि एक दूसरे पशु के मलमूत्र के संपर्क में आने से भी, यदि कोई बीमार पशु इस बीमारी से अफेक्टेड पशु का मलमूत्र किसी दूसरे पशु के संपर्क में आएगा तो उससे भी ये बीमारी आगे से आगे फैल सकती है। फिर अपन देख पा रहे हैं नाक, आंख, मुंह से निकलने वाला स्राव, यानी इस बीमारी के अंदर पशु के आंखों से भी पानी निकलता है, पशु की नाक से पानी निकलता है और मुंह से भी सलाइवा की तरह पानी निकलता है, तो वो स्राव भी यदि किसी दूसरे स्वस्थ पशु के कांटेक्ट में आता है तो उससे भी ये बीमारी आगे से आगे फैलती है। फिर आप जैसे देख पा रहे हैं कि पशु की छींक और खांसी की वजह से भी, कि पशुओं के अंदर इस बीमारी के अंदर निमोनिया के लक्षण आते हैं, आगे आपको बताएंगे, तो निमोनिया की वजह से छींक और खांसी जब पशु को आती है तो उसकी वजह से भी ये बीमारी आगे से आगे एक दूसरे पशु के अंदर फैलती है। सबसे मेन इंपॉर्टेंट जो है तनाव की कंडीशन के अंदर, यानी जब पशु स्ट्रेस के अंदर होता है। स्ट्रेस के पशुओं में बहुत सारे कारण हो सकते हैं। परिवहन यानी ट्रांसपोर्टेशन हो सकता है, जब आप एक जगह से दूसरी जगह पे बकरियों को लेके आ रहे हैं या ले जा रहे हैं, या कंटिन्यू ट्रेवलिंग आप पैदल करवा रहे हैं, 10-10 20-20 किलोमीटर आपकी भेड़ बकरियां पैदल रन कर रही है और उनको प्रॉपर चारा खाना नहीं मिल पा रहा, उसकी वजह से भी स्ट्रेस आ सकता है। पशु के गर्भावस्था की वजह से भी स्ट्रेस आ सकता है। कई बार जब पशु प्रेग्नेंट होता है और आ, उसके शरीर में प्रॉपर एनर्जी नहीं है, जिसकी वजह से भी पशु है वो स्ट्रेस में आ सकता है। परजीवियों के संक्रमण की वजह से भी, यानी पशु के शरीर पे पैरासाइट्स लोड ज्यादा है, परजीवियों का संक्रमण ज्यादा है, तो उसकी वजह से भी पशु स्ट्रेस में आ सकता है और इस बीमारी का प्रकोप है वो फैल सकता है कमजोरी की वजह से। यानी पशु वीक है, पशु कमजोर है, दुबला पतला पशु है या पशु किसी दूसरी बीमारी से संक्रमित हो रखा है तो भी ये बीमारी आज ज्यादा फैलने के चांसेस हैं। अब सबसे मेन बात ये आती है कि ये बीमारी मुख्यतः किन किन पशुओं में फैलती है। वैसे तो अपन ने रूमिनेंट्स सबसे पहले चर्चा की, पर रूमिनेंट्स में जुगाली करने वाले सभी तरह के पशु आते हैं, पर उनमें से मुख्यतः ये बीमारी भेड़ और बकरी के अंदर यानी जिसे स्मॉल रूमिनेंट्स कहते हैं उन पशुओं में ज्यादा फैलती है। अब यदि अपन बात करें कि इस बीमारी के ऐसे कौन से क्रिटिकल लक्षण हैं जिनकी वजह से पशुपालक इस बीमारी को आसानी से पहचान लेता है, क्योंकि भेड़ बकरियों में इतनी सुविधा पशुपालकों के पास नहीं होती कि हॉस्पिटल में लेकर के जाएं और उसका डायग्नोज वहां पे करवाएं, तो अपने को लक्षण का पता होना सबसे ज्यादा जरूरी होता है। तो इस बीमारी के कुछ एक ऐसे लक्षण ऐसे भी हैं जो एफएमडी से भी मिलते जुलते हुए हैं, तो उन पे अपन साथ साथ में चर्चा करेंगे। इस बीमारी में आप देख पा रहे हो कि ये बीमारी मुख्यतः चार से छह दिन तक है वो रहती है। यदि छह दिन तक कंटिन्यू रहेगी, पशु ठीक नहीं हुआ तो पशु की डेथ भी हो सकती है। उसके बाद आप यहां देख पा रहे हैं कि टेम्परेचर बहुत हाई टेम्परेचर रहता है, अचानक से तेज बुखार पशु को आती है। एक सौ चार से लेकर के एक सौ छह डिग्री फ़ारेनहाइट का जो टेम्परेचर रहता है उस टेम्परेचर तक पशु के शरीर में अचानक बुखार आती है। दूसरी कोई जब बीमारी आती है तो धीरे धीरे पशु का टेम्परेचर आता है, जबकि इस बीमारी में अचानक से पशु को टेम्परेचर आएगा। तो ये चीज आपको सबसे मेन नोट करके रखनी है। और प्रीवियस वीडियो के अंदर भी मैंने जैसे बताया था कि आपके पास एक थर्मामीटर होना चाहिए। जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि पशुपालक है वो थर्मामीटर लगा करके गुदा द्वार के अंदर पशु का टेम्परेचर है वो देख सकते हैं। तो आप भी इसी तरह से अपने पास यदि थर्मामीटर है तो आप टेम्परेचर को देख सकते हो पशु के अंदर कि कितना टेम्परेचर आ रहा है। इसके बाद पशु सुस्त और बेचैन रहता है। ये सभी बीमारियों का एक कॉमन लक्षण है। जब कोई सी भी बीमारी आती है तो पशु के शरीर में सुस्ती, स्थिरता और इरिटेशन है वो रहता है। उसके बाद इस बीमारी में सबसे ज्यादा जो किसी सिस्टम पे पशु के बॉडी में इफेक्ट आता है तो सबसे ज्यादा आता है रेस्पिरेटरी सिस्टम और जो डाइजेशन सिस्टम है यानी पाचन तंत्र और श्वसन तंत्र इस बीमारी में सबसे ज्यादा प्रभावित होता है। ये आपको कोई भी ये बात नहीं बताएगा, जबकि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि श्वसन तंत्र और पाचन तंत्र में सबसे ज्यादा पशु के इस बीमारी का प्रभाव पड़ता है। श्वसन तंत्र में प्रभाव पड़ता है जिसकी वजह से पशु में निमोनिया जैसे लक्षण अपने को देखने को दिखाई देते हैं। पशु के सांस लेने में दिक्कत आती है, यूं लगता है कि पशु को सांस नहीं आ रहा, पशु के सांस के साथ साथ में नोस्ट्रिल डिस्चार्ज है वो गिरने लगता है। और ऐसे ही पाचन तंत्र की समस्या आती है जिसकी वजह से अतिसार यानी दस्त, तेज दस्त भी इस बीमारी के अंदर होते हैं, वो भी अपन लक्षण आगे पढ़ेंगे। इसके बाद यदि अपन देख पाते हैं तो पशु के मुंह, जीभ व पशु के मुंह और जीभ पर छोटे दानेदार छाले इस बीमारी के अंदर होते हैं, छोटे छोटे आपको लाल रंग के दिखाई देंगे। एफएमडी बीमारी के अंदर जैसे मैंने बताया कि कुछ एक ऐसे इसके लक्षण हैं जो एफएमडी से भी मिलते जुलते हैं। तो यानी इसके मुंह में आप देख पा रहे हैं कि छोटे छोटे सफेद या लाल, पहले लाल रंग के होते हैं और बाद में वो सफेद हो जाते हैं, छोटे होते हैं, बारीक दानेदार छाले इसके अंदर बनते हैं। जबकि एफएमडी के अंदर मुंह में जो छाले बनते हैं उनका साइज बड़ा होता है। तो दोनों को आप क्लियर कट आसानी से पहचान सकते हैं। इसके बाद यदि अपन बात करें फिर जो सबसे मेन एक लक्षण ये भी है कि नाक से पानी और द्रव आता है और नाक का जो नोस्ट्रियल जो पोर्शन है, पशु के होठों पे, पशु के जबड़े का आगे का जो पोर्शन है उस पे स्वेलिंग स्वेलिंग यानी सूजन आती है। और सूजन के साथ साथ में पशु के मुंह पे बाहर की तरफ जैसे नाक से लेकर के और नीचे का जो ठोड़ी का जो पोर्शन है उस भाग में दानेदार संरचना बन जाती है। शुरू में आप देखोगे छोटी छोटी होगी और बाद में वो थोड़ी बड़ा उभार टाइप आपको दिखाई देने लग जाएगा। और जो मुख्यतः अपन यूं कह सकते हैं कि आगे का जो फेस है भेड़ और बकरी का, उस पे आंखों से पहले पहले, आंखों से आगे आगे का जो पोर्शन है उस पे बाहर की तरफ आपको ये संरचना, दानेदार संरचना दिखाई देती है, होठों पे और होठों से थोड़ा पीछे की तरफ अपने को ये दिखाई देती है। आंखों में सूजन, आंखों में पशु के सूजन आ जाती है, आंखों से पानी गिरने लगता है। और एक सबसे मेन इंपॉर्टेंट है कि आंखें लाल कलर की पुतली आपको इस बीमारी में दिखाई देती है। जब आप पशु की आंख को थोड़ा सा खोल करके देखोगे तो उसकी पुतली लाल आपको दिखाई देगी। तो ये बहुत ही क्रिटिकल इस बीमारी के लक्षण है। यदि पशुपालक इन लक्षणों को पहचान लेता है तो बीमारी के कंट्रोल करने के लिए अपन कुछ उपयोग है वो कर सकते हैं, इलाज अपन कर सकते हैं। तो इसीलिए लक्षणों को पहचानना सबसे ज्यादा जरूरी होता है। उसके बाद यदि अपन देखते हैं कि भयंकर तेज दस्त लगते हैं, दस्त के साथ साथ में कई बार यदि अटैक ज्यादा है तो खूनी दस्त भी हो सकते हैं, यानी दस्त के साथ साथ में खून जैसा भी आपको प्रतीत हो सकता है। जैसे आप फोटोग्राफ्स में देख पा रहे हैं, भेड़ और बकरी दोनों के अंदर अपने को इतने तेज दस्त लगते हैं कि पीछे का जो पशु का जो पोर्शन है, बैक जो लेग है, पीछे के टांगों पे और पूंछ के भाग पे जो बाल है, पूरा का पूरा अपने को दस्त से कवर अपने को मिलेगा। और यदि तीव्रता ज्यादा है बीमारी की तो उस कंडीशन के अंदर उसमें खूनी भाग भी हो सकता है। निमोनिया के इस बीमारी के जैसे प्रमुख लक्षण है, मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बताया था कि निमोनिया भी इस बीमारी के अंदर बन जाता है, उस तरह के लक्षण अपने को प्रतीत होते हैं। गाभिन यदि पशु है, एक्स्ट्रा प्रेगनेंसी के अंदर यदि पशु है तो गर्भपात जैसी कंडीशन भी हो सकती है। यानी पशु कंटिन्यू ये चार पांच दिन तक बीमारी रहेगी और ठीक नहीं हुई, यदि आपका पशु गाभिन है तो उसका गर्भपात भी इस बीमारी के अंदर संभव है। तो इसीलिए टाइमली अपने को डायग्नोज करके और इसका निदान है वो कर लेना चाहिए। इसके बाद में रोगी पशु यदि कंटिन्यूअस बीमार रहता है, एक सप्ताह तक ठीक नहीं होता, तो ऑलमोस्ट उसकी चांसेस रहते हैं कि उसकी डेथ भी हो सकती है। जैसे शुरू में भी बताया था कि इस बीमारी के अंदर 50 से लेकर के 80% तक मौत है वो पशुओं की हो सकती है। तो इतनी खतरनाक ये बीमारी है। अब सबसे मेन जो चीज है, लक्षणों को यदि अपन ने पहचान लिया तो इसका उपचार कैसे करें और कौन-कौन सी ऐसी सावधानियां रखें जिसकी वजह से बीमारी दूसरे पशुओं में कंट्रोल हो सके, तो ये चीज सबसे ज्यादा जरूरी है। तो सबसे पहले तो मैं आपको कहना चाहूंगा, यदि आपको लग रहा है कि हमारे पशुओं में पीपीआर है तो नजदीकी पशु चिकित्सक से तुरंत आपको मिलना चाहिए और डॉक्टर की सलाह से पशुओं का Treatment करवाना चाहिए। पर फिर भी जो कुछ एक बेसिक साइंस की भाषा में जो एक उपचार है वो मैं आपको बताने जा रहा हूं। सबसे पहले यदि रोगग्रस्त पशु है तो उसे स्वस्थ पशुओं से अलग कर देना चाहिए, चाहे कोई सी भी बीमारी पशुओं के अंदर क्यों ना हो, गाय, भैंस, भेड़, बकरी, रोगी पशु को तुरंत स्वस्थ पशुओं से अलग कर देना चाहिए। संक्रमित जो चारा और दाना उस पशु के संपर्क में था उसे तुरंत अलग करके जला देना चाहिए, ताकि उसके संपर्क में आने से दूसरे पशुओं के अंदर ये बीमारी ना फैले। और जिस जगह पे आपका पशु था, जैसे नीचे यहाँ पे पशु था तो उस जगह को भी जला देंगे, यानी वहां पे घास फूस डाल करके जला देंगे तो नीचे जो संक्रमण था वो भी उससे खत्म हो जाएगा। पशु का जो आवास है उसके अंदर लाल दवा का, चूने का या फिनोल का आप छिड़काव करेंगे तो उससे भी इसके जो वायरस हैं वो खत्म हो जाते हैं। फेफड़ों में इस बीमारी में संक्रमण ज्यादा होता है क्योंकि निमोनिया बनता है। निमोनिया जब किसी भी पशु के अंदर बनता है तो सबसे पहले फेफड़ों पे उसका प्रभाव पड़ता है। तो फेफड़ों में सेकेंडरी इंफेक्शन को रोकने के लिए अपन वेटनरी डॉक्टर की सहायता से कुछ इस तरह का एंटीबायोटिक्स का उपयोग करवा करके कुछ Treatment करवा सकते हैं, जिसके अंदर आप कुछ लाभकारी इंजेक्शंस का नाम भी मैं यहाँ पे आपको बताने जा रहा हूं, जिसके अंदर सेफ्ट्राइजोन, जेंटामाइसिन और मेलोक्सिकन, यानी ये जो दो अपने को यहाँ पे एंटीबायोटिक्स दिखाई दे रहे हैं, जेंटामाइसिन एंड सेफ्ट्राइजोन और मेलोक्सिकैम जो है वो दर्द के लिए, दर्द और सूजन को दूर करने के लिए इंजेक्शन है, आप इनको काम में ले सकते हैं। साथ ही साथ पशु को मल्टीविटामिन देना भी बहुत ज्यादा जरूरी होता है ताकि उसकी बॉडी में थोड़ी सी इम्यूनिटी भी बूस्टअप हो जाए, तो मल्टीविटामिन देना सबसे ज्यादा जरूरी होता है। पशुपालक इन छोटी छोटी चीजों का ध्यान नहीं दे पाते, जिसकी वजह से Treatment करवाते हैं तो भी पशुओं का रिजल्ट है वो अपने को प्रॉपर नहीं मिल पाता। तो मल्टीविटामिन साथ में लगातार जब तक पशु ठीक ना हो जाए, और ठीक होने के बाद में भी चार पांच दिन बाद में भी यदि पशु को मल्टीविटामिन पांच पांच एम एल यदि देंगे तो पशु जल्दी रिकवर होगा। पर मल्टीविटामिन बहुत ज्यादा लंबे समय तक भी नहीं देना चाहिए, पांच या छह दिन दीजिए, उसके बाद पंद्रह बीस दिन का गैप रख करके फिर आप आगे पांच या छह दिन दे सकते हैं। यदि आपके फार्म में कोई पशु कमजोर है, बच्चा कमजोर है, पूरा दूध बच्चे को नहीं मिल पा रहा या दूसरी कोई समस्या है, तो भी उस कंडीशन में यदि आप बच्चे को मल्टीविटामिन देंगे तो बच्चे की रिकवरी है वो फास्ट होती है। या आप डीवर्मिंग करते हैं तो डीवर्मिंग के बाद में अपने को दो से तीन दिन तक आराम से मल्टीविटामिन यदि पशु को देते हैं तो उससे भी अच्छा रिजल्ट मिल पाता है। और बुखार यदि पशु के है तो उस कंडीशन के अंदर एंटीपायरेटिक्स जो दवाएं जो हैं जिनको बुखार कम करने के लिए काम में लिया जाता है उनको पशु चिकित्सक की सहायता से काम में लेना चाहिए। सबसे मेन जो चीज है कि जो इन्फेक्टेड पशु का भाग है, जैसे किसी पशु के मुंह पे छाले हो रखे हैं या मुंह के अंदर छाले हो रखे हैं, तो उनके उपचार के लिए उसे रुई से साफ करना चाहिए। और रुई से साफ, या रुई आपके पास नहीं है तो सूती कपड़ा जिसे बोलते हैं, यानी जो मुलायम कपड़े से आप साफ करके और उस पे आप बोरोग्लिसरीन यदि लगा देंगे तो वो छाले हैं वो जल्दी रिकवर हो जाते हैं। और एक सबसे मेन जो देसी तरीका है जो मैक्सिमम पशुपालक काम में लेते हैं, कहीं पे भी आपको ये सुनने को नहीं मिलेगा, जबकि बहुत से ऐसे पशुपालक इस तरीके को ही काम में लेते हैं और उसका रिजल्ट भी बहुत शानदार है। सरसों का तेल आप सबको पता है, सबके पास में सरसों का तेल अवेलेबल होता है। सरसों के तेल को गर्म करके, जैसे आपके पास बड़ा फ्लोक है और दस पंद्रह बच्चों में या भेड़ों में आ रखा है, तो लगभग पाव भर सरसों का तेल आप एक बार गर्म कर लीजिए। थोड़ा ठंडा होने के बाद में जैसे गुनगुना रहे उसमें हल्दी मिला करके, एक चम्मच हल्दी मिला करके और पशु के मुंह पे उसका लेप कर देंगे या होठों पे, और अंदर का जो मुंह के अंदर का जो भाग था होठों पे या जीवा पे, तो उस पे भी आप उसका लेप कर दोगे तो भी वो एक एंटीसेप्टिक का काम करता है और एक मलहम की तरह काम करता है, उससे भी रिजल्ट है वो बहुत शानदार मिलता है। ये एक ट्रेडिशनल नॉलेज है पशुपालकों का और रिजल्ट इसका बहुत शानदार मिलता है। आ, उसके बाद पशु को, बीमार पशु को सॉफ्ट और मुलायम और ऐसा अनाज खिलाना चाहिए जो पेट में आसानी से पच जाए, क्योंकि इस बीमारी के अंदर डाइजेस्टिव सिस्टम प्रभावित होता है, तो ऐसा भोजन पशु को खिलाएं जिसका पेट में आसानी से पाचन हो सके। पशु को एनर्जी वाला भोजन खिलाना चाहिए जिससे साथ साथ में एनर्जी भी मिलती रहे। इस पीपीआर बीमारी का यदि आपको पता चलता है तो पता चलते ही तुरंत आपको पशु चिकित्सक को सूचना देनी चाहिए। उसके बाद में यदि मृत भेड़ और बकरियों का जो स्पेस है, जिस जगह पे भेड़ और बकरियां मर गई, तो उस जगह से वो मृत पशु उठाने के बाद में उस जगह पे अपने को फिनोल या चूने के घोल का या पाउडर फॉर्म में जो चूना आता है उसका अपने को छिड़काव करना चाहिए। एक मैं आपको साथियों और कहूंगा, यदि किसी पशुपालक की भेड़ या बकरी पीपीआर बीमारी की वजह से बाई चांस मर जाती है, किसी पशु के साथ में ऐसी अनहोनी घटना हो जाती है, तो उस पशु को जला देना चाहिए या दफना देना चाहिए, खुले में कभी भी नहीं छोड़ना है। किसी बीमारी से यदि कोई पशु की मौत हो रही है तो उसे या तो दफना दें या तो उस पशु को जला दें, ताकि उसका जो वायरस है या कोई जीवाणुजनित बैक्टीरिया वाली कोई बीमारी है तो उसका जीवाणु या उसका विषाणु दूसरे पशुओं में ना फैले। इंडिया के अंदर जो ज्यादातर बीमारी फैलती है इसी वजह से फैलती है कि मृत पशु को खुला छोड़ देते हैं और फिर दूसरे पशुओं के संपर्क में धीरे धीरे वो आता रहता है और उससे आगे से आगे बीमारी फैलती जाती है। तो सबसे इंपॉर्टेंट है, यदि किसी पशु की मौत बाई चांस हो जाती है तो उसे दफना देना चाहिए, खुले में नहीं छोड़ना चाहिए। अब बात करते हैं vaccination की, tikakaran की। यदि tikakaran पशुपालक समय से करवा लेता है तो बीमारी से 101% बचा जा सकता है, अपने तमाम पशुओं को अपन बचा सकते हैं। तो tikakaran अपने को सुनिश्चित रूप से करवाना चाहिए। tikakaran की जो अवधि है, जन्म के तीन महीने बाद, जैसे ही बच्चा जन्म के बाद में तीन महीने का होता है, दस दिन ऊपर भी चला जाता है या पंद्रह दिन ऊपर चला जाता है या बाई चांस कोई बच्चा चार महीने तक भी हो जाता है तो कोई बड़ी इश्यू वाली बात नहीं है। आपको तीन से चार महीने के बाद में, जन्म के बाद में उस पशु को टीका लगवा लेना है। टीका आप कौन सा लगवा सकते हैं, यहाँ पे अलग अलग vaccination करवाने के लिए वैक्सीन का नाम भी यहाँ पे शो किया गया है। पीपीआर वैक्सीन या रक्षा पीपीआर के नाम से, दो तरह के नाम से ये वैक्सीन आती है, अलग अलग कंपनी की दवाइयां अलग अलग नाम से आती है। तो आप मेडिकल से जाओगे या गवर्नमेंट हॉस्पिटल के अंदर भी सप्लाई के अंदर आती है, आप वहां से भी लगवा सकते हैं। ये हंड्रेड एम एल और फिफ्टी एम एल दो डोज के अंदर आती है, पचास और सौ एम एल की डोज में आती है और फ्रीज ड्राइड कंडीशन में भी आती है और जो डाइल्यूट फॉर्म है उस फॉर्म के अंदर भी आती है। तो लिक्विड और फ्रीज ड्राइड दोनों कंडीशन के अंदर ये इसकी वैक्सीन आती है मार्केट के अंदर। इसकी जो डोज है एक एम एल एक पशु को लगानी है। ज्यादा दवा यदि अपन लगाएंगे, बाई चांस पशुपालक खुद यदि लगा रहा है और ज्यादा यदि डोज कोई पशुपालक लगा देगा पशु को, तो उससे भी बीमारी फैल सकती है। तो इसीलिए अपने को डोज का ध्यान रखना सबसे ज्यादा जरूरी होता है। और एक चीज अपने को दूसरी भी सुनिश्चित कर लेनी चाहिए कि यदि अपने फ्लोक के अंदर बीमारी आ गई, एक आधा पीपीआर से अफेक्टेड पशु हो गया, तो उसके बाद कभी भी वैक्सीन नहीं करनी चाहिए। आप सबको पता है जब ह्यूमंस के अंदर भी बीमारी आई थी पिछले दो साल पहले तब अफेक्टेड एरिया के अंदर vaccination नहीं किया गया था। तो इसीलिए यदि आपके झुंड में बीमारी आ गई, आपके आसपास गांव में बीमारी आ गई, तब vaccination करने का कोई भी फायदा नहीं है, क्योंकि तब तक उस बीमारी का संक्रमण फैल चुका है। इसके बाद इस बीमारी का यदि आप vaccination करवा लेते हैं तो एक बार वैक्सीन करवाने के बाद में तीन साल तक इससे पशु के अंदर इम्यूनिटी बनी रहती है। तो तीन साल तक आपको दोबारा से वैक्सीन लगवाने की जरूरत है नहीं है। तीन साल बाद अपने को दोबारा से वैक्सीन करवा लेनी चाहिए। इसके बाद यानी तीन वर्ष बाद अपने को tikakaran है वो दोबारा करवाना होता है। इसके बाद यदि अपन और कुछ साथ साथ में महत्वपूर्ण चीजों के बारे में यदि अपन बात करते हैं तो वैक्सीन का जो रूट होता है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी चमड़ी में लगानी है या मांस में लगानी है, किस तरह से लगानी है। दूसरा जो उसका कोल्ड चेन मेंटेन होता है वो सबसे ज्यादा जरूरी होता है। जब भी आप वैक्सीन लेकर के आते हैं तो उसे फ्रीज ड्राइड ये वैक्सीन है तो उसे बर्फ के अंदर या जो बर्फ की सिल्ली को काट करके लिफाफे में डाल करके आप अपने स्थान पे लेकर के आ सकते हैं, या पांच या दस मिनट का आपका रास्ता है तो कोई ज्यादा जरूरत नहीं है। पर आपको फ्रीज ड्राइड ये वैक्सीन है तो उसे फ्रीज के अंदर यानी बर्फ में रखना आवश्यक होता है। सबसे मेन इंपॉर्टेंट एक जो बात है, vaccination करने के बाद में अपने को खाली एम्पुल को दफना देना चाहिए या जला देना चाहिए। अपने बाड़े के आसपास या बाहर ऐसे कभी भी नहीं फेंकना चाहिए। जिस नीडल से आप पशुओं में वैक्सीन लगा रहे हैं उस नीडल को भी नष्ट कर देना चाहिए, नीडल को भी आसपास में नहीं डालना चाहिए। और जहां तक कोशिश हो सके प्रत्येक पशु के लिए अलग अलग नीडल काम में लेनी चाहिए। यदि बाई चांस आपके पास में नई नीडल नहीं है अलग अलग काम में लेने के लिए, तो नीडल को आप गर्म पानी में डिप करिए, उसके बाद में आप सेकंड पशु के अंदर काम में लीजिए। यानी ये छोटे छोटे जो प्रिकॉशन है ये बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकते हैं आपके पशुओं की जान को बचाने के लिए। क्योंकि बहुत बार पशुपालक ऐसे कहते हैं कि हमने vaccination करवाया था फिर भी बीमारी आ गई। यानी ये छोटी छोटी बातों का सावधानी यदि नहीं रख पाएंगे तो बीमारी आ सकती है। तो सभी पशुपालकों से मेरा यही निवेदन है कि ध्यान से इस वीडियो को आप सुने, देखें, बीमारी के लक्षण को पहचानें, आइडेंटिफाई करें और उसके बाद में तुरंत यदि इसका इलाज करवा लेते हैं तो आपके फार्म के अंदर जो इस बीमारी से डेथ होनी थी उससे आप बच सकते हो। यदि आप टाइमली अवेयर नहीं रहोगे तो ये बीमारी बहुत ही भेड़ बकरियों की खतरनाक बीमारी है। और पशुपालकों, या जब एक आपके फार्म में छोटी सी बीमारी इंटर कर जाती है तो बीमारी का आना तो बहुत सरल होता है, पर बीमारी का खत्म होना, बीमारी का वापस जाना बहुत मुश्किल होता है। तो इसीलिए सावधानी रखिए, कभी भी आपके साथ में दुर्घटना नहीं घटेगी इस तरह की। और यदि आप छोटी सी सावधानी को छोड़ देंगे तो हो सकता है आपके भी नुकसान हो जाए। तो मैं भगवान से दुआ करूंगा कि आपको इस तरह की तमाम बीमारियों से बचा करके रखे, आपके पशुधन को बचा करके रखे, और जब बीमारी नहीं आएगी तब भी किसान को फायदा है और तभी किसान उससे मुनाफा कमा सकता है। आगे के वीडियो के लिए आप प्लीज वेट करते रहिए। जल्द ही हम दूसरा वीडियो दूसरी बीमारी से संबंधित आपके लिए लेकर के आएंगे। सभी साथियों का धन्यवाद।